नमस्कार दोस्तों, आज का मॉक टेस्ट हम आपका साइंस से शुरू करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। काफ़ी टाइम आपको ये क्वेश्चन जो है मॉक टेस्ट में करवा चुका हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका बार बार पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन आपका हिमाचल पुलिस कांस्टेबल में भी पूछा गया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन 84, डैश पर पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है, तो क्या कितना होता है? तो वो होता है आपका option number B 4 degree Celsius. दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डैश पालन की प्रक्रिया को एपीकल्चर कहते हैं, तो किसे कहते हैं? ऑप्शन आपके सामने, अगर हम राइट आंसर की यहाँ पे बात करें तो ऑप्शन नंबर बी मधुमक्खी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, विश्व में सबसे तेज उगने वाला पादप है। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर हम राइट आंसर की बात करें क्वेश्चन नंबर 86 बांस, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यानी कि 87, निम्न में से क्या कैल्शियम का प्रचुर स्रोत है? 87 ऑप्शन आपके सामने, राइट आंसर की बात करें तो रागी, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, स्टेनलेस स्टील में सामान्यतः लगभग 14% या उससे अधिक डैश होता है। तो राइट आंसर की बात करें 88 की, तो ऑप्शन नंबर डी क्रोमियम बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है? तो दोस्तों कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन आपके सामने, अगर हम बात करें राइट आंसर की क्वेश्चन नंबर 89, तो बर्फ का जमना जो है रासायनिक परिवर्तन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, प्रथम परजीवी फसल है, तो क्या होगा? तो 90 की अगर हम राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी तंबाकू बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यानी कि क्वेश्चन नंबर 77, मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? तो 77 राइट आंसर की बात करें, इजी क्वेश्चन है, 206 option number C. Next question की बात करें, निम्न में से किस बीमारी से पीड़ित लोगों को इंसुलिन दिया जाता है? तो किन्हें दिया जाता है इंसुलिन? तो आपका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए डायबिटीज, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से किसमें खनिज नहीं होता है? तो किसमें नहीं होता है? तो ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी दूध, दुग्ध, मिल्क यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। खनिज जो है दूध में नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर 80, गाय का दूध प्रचुर स्रोत है, तो कौन सा विटामिन आपको गाय के दूध से मिलता है? तो 80 राइट आंसर की बात करें तो option number D vitamin D बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर 81, तो क्वेश्चन आपके सामने है, जब बर्फ पानी पिघलती है उसका क्या होता है? तो ऑप्शन आपके सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन मैं आपको पहले भी मॉक टेस्ट में करवा चुका हूं, तो आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन आपके रिपीट हो रहे हैं अभी। तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, आयतन घटता है। 81 ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अम्ल वर्षा कारक हो सकती है। तो ऑप्शन आपके सामने 82 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी, यह सभी बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपका जीके का सेक्शन शुरू हो जाता है। दोस्तों अगर हम बात करें हिमाचल पुलिस कांस्टेबल में तो आपकी जीके ज़्यादा डीप नहीं आती है। तो फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 92, himachal pradesh में दामी आंदोलन के नेता थे। दोस्तों दामी जो आपका आंदोलन है ये बहुत ही ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है। अभी जो आपका हाल ही में जो जेवीटी एंट्रेंस एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया क्वेश्चन था कि दामी गोलीकांड आपका कब हुआ था। दोस्तों अगर हम बात करें दामी गोलीकांड आपका कब हुआ था, वो हुआ था आपका उन्नीस सौ उनतालीस में। तो ये भी आप क्वेश्चन जरूर याद रखिएगा। अगर हम बात करें कि नेता कौन था तो वो था आपका भागमल सोढा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बैजनाथ का प्राचीन नाम था। तो बैजनाथ का प्राचीन नाम यानी कि पुराना नाम क्या था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कीरग्राम, बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 96, स्वान नदी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बहती है? 96 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर उन्ना। उन्ना में जो आपकी स्वान नदी यहाँ पे बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, किस वर्ष फिरोज शाह तुगलक ने नगरो नगरकोट को लूटा? दोस्तों नगरकोट आपका कांगड़ा का पुराना नाम था। अगर हम बात करें 97 के राइट आंसर की तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी तेरह सौ पैंसठ एडी, बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पर्वतीय राजसी राज्य के किस शासक ने औरंगजेब का अध्यादेश की अवज्ञा की? 98 के राइट आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर डी छतर सिंह बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश से पूर्ण राज्य का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ था? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर हम बात करें राइट, राइट आंसर के क्वेश्चन नंबर 99, तो यह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी 1971, 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अब बहुत टाइम जो क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जाता है कि जो आपका चैल स्टेडियम है, यानी कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चैल क्रिकेट स्टेडियम स्थित है। दोस्तों ये आपका बार बार इसलिए पूछा जाता है क्योंकि ये सबसे ऊंचा क्रिकेट स्टेडियम है। तो ये आपका किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो एक यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर करें 100 की बात करें तो यह आपका ऑप्शन नंबर डी तो यह आपका सोलन डिस्ट्रिक्ट में, यहाँ पे ऑप्शन में नहीं दिया हुआ तो सोलन डिस्ट्रिक्ट इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हिमाचल प्रदेश के किस जिले का क्षेत्रफल सबसे कम है? तो किसका सबसे कम है? वो आपका ऑप्शन नंबर डी हमीरपुर बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फिर से, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले का साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो दोस्तों किसका है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी हमीरपुर बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका 103, किस जिले में गौरी देवी टिब्बा चोटी स्थित है? तो किस जिले में? तो ऑप्शन नंबर चंबा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 104, नलवारी मेला मुख्य रूप से हिमाचल प्रदेश के किस स्थान से संबंधित है? तो दोस्तों 104 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर आपका ए बिलासपुर बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपके इंग्लिश का सेक्शन शुरू हो जाता है। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे। तो 146 की बात करें तो ईडियम आपने यहाँ पे बताने हैं। टू टॉक शॉप, तो इसका आपका क्या होता है? 146 ऑप्शन आपके सामने। अगर हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन के राइट आंसर की तो option number C to talk about business और प्रोफेशनल अफेयर्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यानी कि 147, तो ऑप्शन आपके सामने है टू शो वन स्थित, तो इसका क्या होता है? ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी जो है किसी मॉक टेस्ट में करवाया हुआ है। 147 आपके सामने ऑप्शन है, तो राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की next 48 to play fast and loose, इसका आपका क्या होगा? तो 148 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका D to play tricks, to play fast and loose, to play tricks, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका 149 to turn the other cheek, तो इसका आपका क्या होगा? तो 149 राइट आंसर होगा option number C to respond to violence with non violence. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन आपका किसी एग्जाम में पूछा भी गया है, मुझे अभी याद नहीं है कौन सा एग्जाम था वो। स्पीक एंड स्पैन, तो इसका आपका क्या होता है? तो इसका होता है आपका 150 का option number A neat and clean, इसका बिल्कुल आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपने इंग्लिश के करेक्ट स्पेलिंग कि कौन से लिखा हुआ है 131 से 135 तक, तो आपके सामने सारे वर्ड लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन की यानी कि 131, तो 131 आपका लिखा जाता है correct spelling option number A. 132 की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी। 133 की बात करें तो option number D, option number D. 134 की बात करें तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी, 134 का ऑप्शन नंबर सी। 135 की बात करें तो यहाँ पे आपका option number A, option number A बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, सभी जो है शुद्ध आपके जो करेक्ट वर्ड है उसको मैंने टिक कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ से आपके रीजनिंग के क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। 16 क्वेश्चन आपके पुलिस एग्जाम में पूछे जाते हैं। इंपॉर्टेंट सेक्शन है, यही से आपकी मेरिट जो है बनती है। 122 की बात करें, फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सारे के सारे मैं आपको राइट आंसर बताने वाला हूं। 122 सारी सारे क्वेश्चन के आंसर जो है मैं आपको ऑफिशियल आंसर जो फाइनल आंसर की होती है एचपीएसएससी की, उसी के अनुसार बताने वाला हूं। अगर हम बात करें 122 राइट आंसर की तो ऑप्शन नंबर ए। 123, 123 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो सकता हो जाएगा। दोस्तों आप इन क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको सारे के सारे यहाँ पे डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ। 124 की बात करें तो क्वेश्चन आपके सामने, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, option number C बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 125, 125 बात करें तो आपको पता ही होगा 125 का आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों 126 की बात करें तो 126 का आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D, option number D बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यानी कि 127, तो इसी प्रकार का क्वेश्चन इस पर, इस बार पूछा गया था। आप सभी को पता ही होगा कि 127 क्वेश्चन नंबर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी। आप स्क्रीनशॉट लेकर चलिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने आपको सभी यहाँ पे जो राइट आंसर है उनको मैं टिक लगाते हुए चला हुआ। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 128, 128 राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे आपका 128 का सी भतीजा बिल्कुल राइट हो जाएगा। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अभी आप स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर 129, इसी प्रकार का क्वेश्चन इस पर पूछा गया था, आप सभी को पता ही होगा। तो 129 राइट आंसर की बात करें यह सभी, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यह सभी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। 130 की बात करें तो यहाँ पे आपका option number A, option number A बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपका रीजनिंग का सेक्शन था। तो दोस्तों यहाँ से आपका हिंदी यानी कि 16 नंबर की हिंदी का सेक्शन शुरू हो जाता है। इंपॉर्टेंट सेक्शन है, यही आपकी मेरिट बनाता है। फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें यानी कि राष्ट्रपति का शुद्ध रूप आपने बताना है कि किस प्रकार से लिखा जाता है। तो 151 का अगर आपने ऑप्शन नंबर बी सिलेक्ट किया तो आप बिल्कुल सही हैं। आजीवन, आजीवन मैंने आपको 3-4 बार ये मॉक टेस्ट में करवा चुका हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन आपका बहुत टाइम जो पूछा जाता है। आजीवन का शुद्ध रूप होता है option number A. Next question 153, चतुर्भुज आपका शुद्ध रूप में किस प्रकार से लिखा जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपके सामने है। राइट की बात करें ऑप्शन नंबर राइट यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें गौरी शंकर, गौरी शंकर आपने बताना है कि शुद्ध रूप में किस प्रकार से लिखा जाता है। तो गौरी शंकर जो आपका ऑप्शन नंबर सी के सी बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। 155 की बात करें सज्जन आपने बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये आपका शुद्ध रूप में किस प्रकार से लिखा जाता है, तो 155 ऑप्शन नंबर बी, बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स वन सिक्स, पवन का आपने संधि विच्छेद करना है, इंपॉर्टेंट है। 161 राइट आंसर की बात करें तो पो प्लस अन, पो प्लस अन बिल्कुल राइट हो जाएगा, पो को यहाँ पे ओ की मात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें पत्थर का आपका तद्भव क्या होता है, ये भी क्वेश्चन मैं आपको पहले करवा चुका हूँ। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी तो आपने अभी तक इसका टिक लगा दिया होगा। तो पत्ता, पत्थर का होता है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी, पत्ता इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें देशज, देशज शब्द है तो क्या है इसमें से, तो राइट आंसर की बात करें तो वो हो जाएगा आपका चटनी, 163 का option number A. Next question की बात करें राजपूत का आपने स्त्रीलिंग बताना है, तो दोस्तों राजपूत का आपका स्त्रीलिंग क्या होगा, 164 राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए राजपूतनी, इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे छोटी बड़ी ऊ की मात्रा लगी हुई है, तो आप इसका ध्यान रखिएगा क्योंकि सभी ऑप्शन यहाँ पे एक जैसे ही लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्रोध, दोस्तों मैंने आपको ये तकरीबन 3-4 मॉक टेस्ट में मैं आपको करवा चुका हूँ। आप देख सकते हैं कि कुछ क्वेश्चन कितनी बार रिपीट होते हैं कि क्रोध का बहुवचन क्या होता है। क्रोध का बहुवचन आपका क्रोध ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें निरुक्त में समास है, तो कौन सा समास है 161 में, तो राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अव्ययभाव इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों लड़का का भाववाचक संज्ञा है, तो लड़का का क्या होता है ये भी क्वेश्चन मैं आपको पहले करवा चुका हूँ। अगर आपने मेरे पिछले मॉक टेस्ट देखे होंगे तो आप इसका अभी तक बिल्कुल राइट आंसर लगा चुके होंगे। लड़का का भाववाचक होता है लड़कपन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। 168 की एट की बात करें संचय का विशेषण है, तो क्या होता है संचय का विशेषण, तो वो होता है आपका ऑप्शन नंबर बी संचित, संचित बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 169, तो यहाँ आपने प्रत्यय बताना है, तो प्रत्यय आपका कौन सा आता है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी न, बिल्कुल आप यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 170 हिंदी का आखिरी क्वेश्चन, कवच का पर्यायवाची है, तो कवच का आपका पर्यायवाची क्या होता है, तो वो होता है आपका ऑप्शन नंबर डी आई सी, बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें भारत जीके की, आपको हिमाचल जीके मैंने आपको करवा दी है, आपको पता ही होगा कि हिमाचल जीके से तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन आपके भारत जीके से भी तीन चार क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, तो वो डिपेंड करता है जिन्होंने जो पेपर आपके तैयार कर रहे हैं। तो करो या मरो का नारा गांधी जी ने डैश के दौरान दिया था। एक यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर बीस, तो किस वक्त दिया था करो या मरो का नारा? वो दिया था ऑप्शन नंबर एक, भारत छोड़ो आंदोलन के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन है? तो कौन होता है इक्कीस? तो वो होता है आपका उपराष्ट्रपति, यानी कि ऑप्शन नंबर बी उपराष्ट्रपति बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें थर्टी फोर, भारतीय संविधान का खाका किसने तैयार किया? तो किसने तैयार किया? थर्टी फोर राइट आंसर की बात करें, अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए संविधान सभा सिलेक्ट किया तो आप बिल्कुल राइट हो जाएंगे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारतीय संविधान ने राज्य के नीति निर्देश तत्व लिए हैं, यानी कि किनके किसके दिली लिए हैं? तो थर्टी फाइव राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन आपके सामने राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी आयरलैंड, इसका बिल्कुल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर फोर्टी, रोजगार गारंटी योजना का प्रारंभ प्रथम डैश में हुआ था, यानी कि सबसे पहले हुआ था। तो कहाँ हुआ था? फोर्टी राइट आंसर की बात करें तो महाराष्ट्र, फोर्टी का ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, विश्व बैंक का उद्देश्य है, तो क्या होता है विश्व बैंक का उद्देश्य? तो आप यहाँ पे ऑप्शन पढ़ सकते हैं। तो राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे होगा आपका इकतालीस का ऑप्शन नंबर सी विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय ऋण देना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नाबार्ड है एक, तो क्या है? तो इसका राइट आंसर की बात करें दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको जो है ध्यान से देखिएगा। ऐसे क्वेश्चन आपके दो तीन आप एग्जाम में पूछे जाते हैं। फोर्टी टू राइट आंसर की बात करें तो वित्तीय संस्थान ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, मध्य प्रदेश में मुद्रा मुद्रणालय कहाँ पर स्थित है, यानी कि करेंसी प्रिंटिंग प्रेस जो आपका मध्य प्रदेश में है वो कहाँ पे, यानी कि जगह वो कौन सी है? तो सैंतालीस का देवास ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से कौन सा ए एस ई एन एशियन का सदस्य नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो आप सभी को पता ही होगा इसका आंसर भारत, इसका बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से कौन सा केंद्र सरकार का राजस्व आय का स्रोत नहीं है? तो 49 राइट आंसर की बात करें तो कृषि आयकर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये आपकी भारत की जीके थी, तो जल्दी मिलेंगे आपको एक नए मॉक टेस्ट के साथ। अगर आपको आज का मॉक टेस्ट अच्छा लगा तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि जैसे ही कोई नया मॉक टेस्ट आए वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद फ्रेंड्स।